Audio Jungle.
नमस्कार, स्वागत है आपका आपके पसंदीदा चैनल red alert news में। आइए लेकर चलते हैं आपको आज की खबरों की ओर।
KHABAR है सिवनी से, जहां हुआ डबल मर्डर का पर्दाफाश। मुख्य आरोपी प्रदीप और उसका दोस्त चैन सिंह ने दिया था वारदात को अंजाम, पुलिस ने किया खुलासा। अपराधी कितना भी शातिर क्यों ना हो, एक ना एक दिन जरूर पकड़ा जाता है। ऐसी ही एक अंधी हत्या का खुलासा सिवनी के किंदरई थाना पुलिस ने किया है, जहां शातिर अपराधी लगातार पुलिस की गिरफ्त से दूर भाग रहा है। पुलिस की टीम ने जब आरोपी को धर दबोचा, तब आरोपी ने अपने जुर्म को कबूल किया। जानकारी के अनुसार किंदरई थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम जामुनपानी का रहने वाला आरोपी प्रदीप को गुरुवार को पुलिस ने पकड़कर पूछताछ की तो आरोपी द्वारा दो मर्डर करने की बात स्वीकार की गई। पहला मर्डर धन सिंह उइके के बेटे रुकुम उइके को मारकर रोड के किनारे डाल दिया था, जिससे कोई समझे कि यह अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी है। दूसरा मर्डर किदरई थाने के अंतर्गत ग्राम खुदरी के रहने वाले पतिराम कुंजाम की बेटी बेलकली बाई को गर्भवती करने के पश्चात छपारा थाना के अंतर्गत नेशनल हाईवे स्थित बंजारी मंदिर के पास उसका मर्डर कर गहरे गड्ढे में गाड़ दिया था। आरोपी की निशानदेही पर जब पुलिस ने वरिष्ठ अधिकारियों और फॉरेंसिक टीम व मृतक के परिजनों के स्थिति में खुदाई करवाई तो बंजारी घाटी से नरकंकाल बरामद हुआ। पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। लड़की के पिता पतिराम ने बताया कि मेरी बेटी को घर से उठाकर ले गया था। घटना नवंबर 2019 की बताई जाती है। आरोपी प्रदीप का लड़की के घर आना जाना रहता था। आरोपी प्रदीप अपने साथियों के साथ नागपुर में मजदूरी का कार्य करता था। आरोपी प्रदीप के साथ उसका साथी चैन सिंह बरकड़े जामुनपानी को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
2020 को लखना गोंद मंडला स्टेट हाईवे पे हमको एक शव मिला था, जिसमें हमने 302 का अपराध पंजीबद्ध किया है। थाना किंदरई जिला सिवनी अंतर्गत है। इसमें हम लगातार इसकी पड़ताल कर रहे थे। श्रीमान एसपी महोदय सिवनी के द्वारा मुझे निर्देशित किया गया था, किंदरई टीम को निर्देशित किया गया था विवेचना के लिए। हम लगातार पड़ताल में लगे हुए थे। साइबर टीम और फॉरेंसिक टीम और मुखबिरों की मदद से हमको सफलता हाथ लगी। हमने संदेहियों को गिरफ्त में लिया, उनसे सूक्ष्मता से पूछताछ की, जिसमें प्रदीप नामक संदेही ने हमको बताया कि उसका ग्राम खुदरी थाना किंदरई अंतर्गत एक लड़की से प्रेम संबंध हो गए थे और उस संबंध के दौरान वो गर्भवती हो गई थी। उसका गर्भपात कराने के उद्देश्य से उसने उसको घर से लेके गया और लेके जाने के बाद उसको नेशनल हाईवे 07 पे ले जाके उसके दोस्त रुकुम के साथ मिलकर मार डाला चाकू से और उसको दफन कर दिया, वहां पे गड़ा दिया। इसके पश्चात वो अपने घर चला गया। इसके बाद वो जब घर चला गया तो ये एक रहस्य बन गया। चूंकि ये उसने पिछले साल 2019 में ठंड के मौसम में किया था तो वो पकड़ में नहीं आ रहा था, वो बहुत स्वतंत्र घूम रहा था। इसके अलावा ये जो रुकुम था उसका साथी जिसने उसका सहयोग किया था लड़की को मारने में, ये उसको ब्लैकमेल करने लगा प्रदीप को और उससे पैसों की मांग करने लगा। इस चीज से वो विचलित होकर रुकुम उइके की हत्या की योजना उसने बनाई। उसके लिए उसने अपने एक साथी चैन सिंह को सम्मिलित किया इस योजना में और सम्मिलित करने के बाद दोनों ने मिलकर उसको 14 मार्च 2020 को लखनादोन मंडला हाईवे के किनारे मारकर और उसकी लाश को झाड़ियों में फेंक दिया था।
सिवनी से सतीश चंद्रा की रिपोर्ट।